राइपूर में राज्य के पूर्व मुख्य मंत्री डॉक्टर रमन सिंग ने भूपेश सरकार पर राज्य के 16 लाग गरीबों को आवाज से वंचित करने का आरोप लगाया वहीं राज्य विधान सभा में प्रश्न काल के दौरान इस विशे पर सवाल उठाते हुए पूर्व मुख्य मंत्री ने कहा कि राज्य सरकार की गलत मंशा की बज़ा से प्रधान मंत्री आवास योजना का लक्ष पूरा नहीं हुआ जिससे प्रधेश के 60 लाग करीब परिवार आवास से वंचित हो गए हैं और राज्य के पंचायत पंत्री के विभाग छोड़ने का फैसला करना पड़ा है उस साथ लाख असी हजार मकान बनाने में अस्फल रही क्योंकि शक्तित गड़ सरकार का जो टार्गेट था वो जो पैसा 40 प्रतिशत लगाना था उसको नहीं